Welcome back नाज़रीन। हम बात कर रहे हैं फैमिली के रोल की, जो ज़रूरी है, बहुत इम्पोर्टेंट है एडिक्शन के जितने भी मरीज़ हैं उनकी ट्रीटमेंट के लिए। एडिक्शन के साथ साथ हमने और चीज़ें भी इससे अलाइन की हैं। ड्यूरिंग डिस्कशन आप लोग सुन रहे हैं, डिप्रेशन का भी होता है और जो टेंशन्स होती हैं आजकल की, उसके बेस करते हुए जो आपके मूड स्विंग्स होते हैं, इमोशनल डिसऑर्डर्स होते हैं, उसकी भी हम बात कर रहे हैं। इन सब चीज़ों के ऊपर आप हमें कोई चीज़ अगर समझ में नहीं आ रही हो तो you can write to us on the email, you can see on the screen. अच्छा मिस सादिया, ये बताएं कि अब ट्रीटमेंट की हमने बात की, अब ट्रीटमेंट हो गया ना, अब पोस्ट ट्रीटमेंट, ड्यूरिंग ट्रीटमेंट और पोस्ट ट्रीटमेंट का क्या प्रोसीजर है? ट्रीटमेंट कर दिया तो आफ्टर ट्रीटमेंट का फिर किस कैसे हैंडल करते हैं उसको?
जी जी। जहाँ हम बात करते हैं एडिक्शन is a disease, तो हम ये कहते हैं addiction is a family disease. एक फ़र्द का मसला नहीं है, पूरी फैमिली मुतासर हो रही है।
ठीक है, हम्म,
तो जब हम किसी भी क्लाइंट को एडमिट करते हैं रिहैब सेंटर में, तो हम फैमिली प्रोग्राम करते हैं और उसमें फैमिली को बुलाते हैं कि आप आएँ ताकि आपको अवेयरनेस दी जाए कि ये किस तरह का प्रोग्राम है और साथ साथ आपकी काउंसलिंग की जाए, क्योंकि फैमिली बहुत भुगत चुकी होती है, वो भी बहुत ट्रॉमा से गुजरी होती है, तो उनकी भी काउंसलिंग होती है।
ठीक है, हम्म
अब इसमें दो तीन चीज़ें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। यासिर ने भी थोड़ा सा उसका जिक्र किया था, इनेबलिंग का, प्रोवोकिंग का। इनेबलिंग में जो है वो फैमिली क्लाइंट को कंसिक्वेंसेस फेस नहीं करने देती, तो क्लाइंट अपने नशा करने को जारी रखता है। प्रोवोकिंग में कोई ना कोई फैमिली मेम्बर ऐसा होता है जो ऐसी बातें करता है जिससे क्लाइंट प्रोवोक हो जाता है दोबारा से नशा करने की तरफ, या उसमें नशे वाले बिहेवियर्स आ जाते हैं।
हम्म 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 हम्म
अब होना क्या चाहिए फैमिली का रोल और होता क्या है? होता ये है प्रोवोकिंग और इनेबलिंग, और होना क्या चाहिए?
हम्म,
Tough love. Tough love show करना है उनको। टफ लव का मतलब है कि एक सख्त मोहब्बत, यानी कि आप अपने प्यारे के लिए वो काम करेंगे जो प्यारे के लिए तो उसको लगेगा ये मेरे दुश्मन है, उसको नागवार गुजरेगा, लेकिन होगी उसकी भलाई। जैसे एक छोटा बच्चा है, वो अगर आपसे कहे मुझे मेडिसिन खानी है या मुझे सीजर से कुछ काटना है, तो आप उसको नहीं देंगे। उस बच्चे को वो बात बुरी ज़रूर लगेगी, लेकिन वो उसके हक में, उसकी भलाई के लिए है।
ठीक है, सही,
तो ये टफ लव सिर्फ एडिक्शन की फैमिली में नहीं, हर एक को शो करनी चाहिए।
बिल्कुल सही है, हाँ,
तो ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो ड्यूरिंग the treatment भी फैमिली को करनी चाहिए, और जब ट्रीटमेंट फिनिश हो जाए, कंप्लीट हो जाए, उसके बाद भी, क्योंकि उसके बाद जो नशे के असरात हैं जिसको हम पोस्ट एक्यूट विड्रॉल कहते हैं, वो 27 मंथ्स तक आते रहते हैं।
हम्म, जी,
और नशा जो बीमारी है एडिक्शन, ये लाइफ लॉन्ग डिजीज़ है, ये कभी ख़त्म नहीं होगी, ज़िंदगी भर इसकी मैनेजमेंट करनी है।
अच्छा, हम्म,
तो उस मैनेजमेंट में भी टफ लव शो करना है।
अच्छा, इसकी वजह जो आपने बताई थी कि वो केमिकल रिएक्शन है जो आपके ब्रेन में चला जाता है, वो चीज़।
जो एडिक्शन वाला ब्रेन होता है वो नॉर्मल ब्रेन से डिफरेंट होता है, और ये अगर जेनेटिकली किसी के माइंड में ये डिजीज़ आ गई है, it's a brain disease, chronic relapsing brain disease, बार बार हो जो है नशा इस्तेमाल कर लेता है इलाज के बाद भी, क्योंकि ये मौत तक साथ रहने वाली बीमारी है और ये बीमारी है।
जी, हम्म, अच्छा।
जब कोई फिजिकल डिसऑर्डर होता है, हार्ट का इशू है, ब्लड प्रेशर है, अस्थमा है, फैमिली लेके जाती है, डॉक्टर जो कहता है उस पर अमल करती है।
जी जी। हाँ।
जब एडिक्शन की बात आती है तो उसको ये मानते नहीं है कि बीमारी है, उसको बद बदकिरदारी समझा जाता है।
मानते नहीं।
तो जहाँ ये अवेयरनेस आ जाएगी तो वहाँ फैमिली आफ्टर केयर में भी वो एहतियाती तदाबीर फॉलो करेगी जो कि आपको इदारे सेंटर वाले, रिहैब सेंटर वाले बता रहे हैं।
बिल्कुल सही। हम्म।
अगर वो नहीं फॉलो करेगी तो फिर क्लाइंट की कंडीशन बिगड़ती जाएगी। और खुदा न खास्ता जब भी रिलैप्स होता है क्लाइंट तो सबसे बड़ा यही डर लगता है कि रिलैप्स में डेथ हो जाती है ओवरडोज से, या इंजेक्शन गलत लग गया किसी भी तरह से, दो केमिकल एक साथ ले लिए तो डेथ के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं।
अच्छा इतना सीवियर हो जाता है। हम्म।
और फैमिली अगर नहीं समझेगी ठीक
तो sorry miss Sadia, sorry to cut you, इधर एक चीज़ मेरे ध्यान में आ रही है आपके डिस्कशन में, आपने जो भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताई, अगर वही हम समझ लें थोड़ा सा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि हम लोग जो है ना, डर एक ऐसा एलिमेंट है, डर के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लोग करते हैं या नहीं करते हैं ना, जैसे ह्यूमन नेचर है। आपने भी कहा कि जेनेटिकली ट्रांसफ़र हो गई अगर, तो क्या मैं ये क्लैरिटी चाहता हूँ कि अगर एक एडिक्शन के ट्रीटमेंट की हम बात कर रहे हैं और न कराने ना कराने की बात कर रहे हैं, अगर कराने के बाद नॉर्मल हो जाता है बंदा, तो क्या फिर भी जेनेटिकली ट्रांसफ़र हो सकती हैं चीज़ें?
बिल्कुल, ये बीमारी क्योरेबल नहीं है, मैनेजेबल है।
हम्म अच्छा।
जैसे डायबिटीज़ है ना या हाइपरटेंशन है, क्योरेबल नहीं है, मैनेजेबल है।
जी।
ज़िंदगी भर उसको मैनेज करना है।
अच्छा। हम्म।
इलाज करवाया, नशे के जो असर थे या जो नशे ने आपके दिमाग और जिस्म के साथ किया उसको थोड़ा बेहतर किया, लेकिन दिमाग के अंदर वो बीमारी मौजूद है और किसी भी वक्त दोबारा नशा किया जा सकता है।
हाँ। तो वो जो ट्रांसफ़र होगी, अगर इलाज करा लेंगे तो कम ट्रांसफ़र होगी, ये मैं बैरोमीटर थोड़ा बताना चाह रहा हूँ व्यूअर्स को ताकि।
नहीं, आगे आने वाले आगे आने वाले बच्चों में ये बीमारी जाएगी।
अच्छा।
लेकिन जैसे आ, हम डायबिटीज़ की बात करते हैं कि डायबिटीज़ में अगर पेरेंट्स को डायबिटीज़ है और उनके चार बच्चे हैं तो ये ज़रूरी नहीं है चारों के चारों को डायबिटीज़ हो जाए।
जी। हम्म। बिल्कुल ठीक है, जस्ट लाइक that.
इसी तरह Addiction है पेरेंट्स में से किसी में, तो अगर चार बच्चे हैं तो ये ज़रूरी नहीं है चारों के चारों में ड्रग एडिक्शन आए।
हाँ। हम्म। हम्म।
यासिर कुछ कहना चाह रहे हैं?
जी, मैं इसमें एक पॉइंट यानी यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा।
हाँ।
अगेन बिल्कुल जैसे मिस ने कहा कि ये लाइफ लॉन्ग डिजीज़ है, बट इसकी एक अच्छी चीज़ ये है कि अगर ट्रीटमेंट कराने के बाद उस तरफ नहीं जाया जाए, मतलब कि कोई भी किसी भी किस्म का सब्सटेंस नहीं लिया जाए, तो ये बीमारी नहीं आपको परेशान करती, अनमैनेजेबिलिटी जो आई थी वो दोबारा नहीं आती है।
ठीक है। अच्छा।
रही बात आपके सवाल की कि क्या ट्रीटमेंट के बाद भी चांसेस हैं ट्रांसफ़र के, जी बिल्कुल।
जी। हम्म हम्म।
अगेन फिर वही बात मैं कहूँगा कि रोल ऑफ फैमिली का बहुत इंपॉर्टेंट यानी क्राइटेरिया है।
सही।
अगर तो जीन्स में ट्रांसफ़र हुई है, अब मैं देख रहा हूँ कि मेरे बच्चे में, मेरी बेटी में कुछ इस तरह के रवैये आ रहे हैं, तो वहाँ पे फिर मेरा जो है ना इंटरवीन करना बहुत इंपॉर्टेंट वो होता है।
हम्म। हम्म हम्म।
अब यहाँ पे एक व्यूअर्स के लिए एक ये अवेयरनेस होना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत से लोगों के माइंड में ये भी होता है कि जी बिल्कुल इंटरवीन करना है, कोई हेल्प लेनी है, लेकिन हेल्प किस तरह की लेनी है, कौन सा इदारा सेलेक्ट करना है, किस बेसिस पे, किस बुनियाद पे करना है।
हम्म, कौन सा वेरी ट्रू, बिल्कुल।
जैसे मैं अगर मिसाल के तौर पे मैं आ, आगे बकरीद आ रही है, अब मैं अपने कुर्बानी के जानवर के लिए भी यानी जब जाता हूँ तो मैं एक क्राइटेरिया सेट करके जाता हूँ कि मुझे क्या लेना है, कितने बजट में लेना है।
जी हाँ। बिल्कुल सही है हाँ। हम्म, हाँ।
आ, कुछ लोगों का माइंडसेट होता है कि भाई अगर बकरा लेना है दो दांत का ही लेना है, एक बिल्कुल एक छोटी सी एक बिल्कुल जो है ना यानी मिसाल दे रहा हूँ।
जी हाँ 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 बिल्कुल सही है। कहाँ से लेना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है।
बिल्कुल।
हाँ।
सो ये तो एक डिजीज है, इसका भी एक फैमिली को एक क्राइटेरिया सेट करना चाहिए कि कौन से क्राइटेरिया पे मुझे कोई भी ट्रीटमेंट फैसिलिटी सेलेक्ट करनी है। मैं अपने प्यारे को अगर मदद के लिए कहीं लेके जा रही जा रहा हूँ या जा रही हूँ तो उसमें क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए।
हम्म,
सो, सबसे इम्पॉर्टेंट जो किसी भी अगर ट्रीटमेंट फैसिलिटी में एडिक्शन की है, सबसे पहले डिजीज मॉडल वो फॉलो करता हो।
जी,
वही वाली बात कि एडिक्शन एज अ डिजीज लेता हो, ना कि बदकिरदारी या बुरी आदत।
हम्म हम्म हम्म,
ऐसे भी इदारे हैं कि जो सिर्फ बंद रखने को तरजीह देते हैं और ये समझते हैं कि सिर्फ एक तवील अरसे तक अगर बंद किया जाए और फिर निकाला जाए, वो आप वाला एलिमेंट के डर का एक डर की चीज़ के इसको इतना डरा दो कि दोबारा इस तरफ ना जाए।
हाँ। हाँ हाँ हाँ। जी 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 हाँ। डरा दो डर के डरा डर के छोड़ दिया उसने हाँ।
बिल्कुल। तो ये बात याद रखें कि देखें अगेन फिर वही चीज़ मैं कहूँगा कि वो डिजीज़ वहीं पर है, वो केमिकल इम्बैलेंसेस है, वो साइको Education नहीं हुई, फिर वो डर हो सकता है कुछ अरसे तक चले, लेकिन फिर वही डर जो है थोड़ा सा डर की नौइयत कम हो कि चलो अब एक काम करता हूँ, आज कर लेता हूँ, सिर्फ आज तो न्यू ईयर नाइट है।
सही है। हम्म बिल्कुल सही है। हाँ जब जब उसको अपॉर्चुनिटी मिलेगी, इंडिपेंडेंट एनवायरनमेंट मिलेगा, वो करेगा फिर।
बिल्कुल। सो सबसे पहले एक ट्रीटमेंट फैसिलिटी में एक डिजीज मॉडल का प्रोग्राम होना चाहिए।
बिल्कुल सही है।
उसके बाद जो देखें कोई भी जब इस डिजीज में मुब्तला होता है एडिक्शन के उसमें या मेंटल डिसऑर्डर के उसमें, तो सबसे पहली जो चीज़ किसी भी इंडिविजुअल की ख़राब होती है वो रूटीन।
हम्म
तो मुझे ये देखने की ज़रूरत है, दूसरा पॉइंट, क्या उसमें रूटीन है प्रॉपर इदारे में या सिर्फ सुलाने उठाने का काम है कि वक्त पे खाना दे दिया, जब चाहे उठ गए, जब चाहे सो गए, बाकी मर्जी है।
जी। हाँ हाँ बिल्कुल सही सही है।
तो रूटीन रूटीन में क्या, रूटीन तो सेट कर दी।
मुख्तलिफ सेशंस हैं, उसके रोस्टर्स बने हुए हैं, आप उनको फॉलो कर रहे हैं।
बिल्कुल, अब एग्जैक्टली, और अब एक जब स्ट्रक्चर रूटीन आ गई तो स्ट्रक्चर रूटीन में कुछ होना भी तो चाहिए ना उसको फिल करने के लिए, वो क्या है?
हाँ बिल्कुल सही है हाँ हाँ।
क्या तो वो साइको Education प्रोग्राम है इस डिजीज के बारे में उस क्लाइंट को भी अवेयर किया जा रहा है या नहीं, या सिर्फ ये कहा जा रहा है कि भाई हमने रूटीन सेट की हुई है, सुबह उठना है, उसके बाद ये चाहें तो टीवी देखते रहें, उसके बाद जो है खाना खा लें, उसके बाद फुटबॉल का मैच होगा तो ये होगा, तो ऐसा कोई फ़ायदा नहीं है।
हम्म, जी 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 हम्म हम्म
सो, इस डिजीज मॉडल जो सबसे बुनियादी पॉइंट है, अगर वो प्रोग्राम है तो उसकी अवेयरनेस क्लाइंट तक पहुंचाना।
हम्म हम्म
तीसरा ट्वेल्व स्टेप प्रोग्राम जो एक यूनिवर्सल ट्रीटमेंट प्रोग्राम है कि पूरे वर्ल्ड वाइड में यानी वो किया जाता है।
अच्छा।
बहुत से वहाँ पे इसे ए ए जो है ना यानी प्रोग्राम भी कहा जाता है कि अल्कोहल एनोनिमस।
अच्छा। अच्छा।
सो वो क्या कहता है अल, अल, उससे रिलेटेड जो है जो उसकी स्टेप्स है स्टेप वर्किंग के है जो सबसे पहला स्टेप ये कहता है कि सबसे पहले मुझे जो है एक्सेप्ट करना है
नहीं।
हाँ हम्म, बिल्कुल सही।
एक्सेप्टेंस लानी है कि मसला घर वालों में नहीं था। मसला ये नहीं था कि घर वाले ताने कर देते थे बेरोजगारी के तो मैं नशे में पड़ा।
हाँ। हम्म,
मसला ये नहीं था कि मेरी शादी टूटी तो इस वजह से मैं नशे में आया।
जी।
मसला ये नहीं था कि लोग जो है मुझे जो है चढ़ाते थे तो मैं इस वजह से आया हूँ।
हाँ।
मसला जो है ये था कि मसला नशे में था।
हम्म,
नशे की वजह से उस केमिकल की वजह से अनमैनेजेबिलिटी आई है और मैं पावरलेस हूँ।
सही है। उसका आउटपुट लेवल्स जो डिस्टर्ब हो रहे थे वो कंट्रोल नहीं था वो आपकी वाली बात फोकस नहीं होता कंसंट्रेशन नहीं होती है सारी चीज़ें एलिमेंट होती हैं।
हम्म, बिल्कुल।
तो इसमें तो सर यासिर साहब ये जो ट्रीटमेंट प्रोग्राम जो आप लोग करते हैं और जो भी सेशंस होते हैं तो उसमें भी फैमिली को आप एज ए जनरल में मैसेज दे सकता हूँ पब्लिक को कि आपको कांटेक्ट करें और आके आपके वो सेशन अटेंड करें?
जी।
क्योंकि ज़रूरी नहीं कोई केस हो फैमिली में अवेयरनेस के लिए भी तो सेशन अटेंड की जा सकते हैं।
जी, जी। जी, जी। अ, ऐसा है, बिल्कुल ऐसा है। हम लोग अ, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से भी अवेयरनेस प्रोवाइड करते हैं वीडियोस की शक्ल में।
जी।
हमारी वेबसाइट पे भी ब्लॉग्स की शक्ल में चीज़ें मौजूद हैं।
ठीक।
इंस्टाग्राम अकाउंट है, फेसबुक है, यूट्यूब चैनल है, तो ये सारी चीज़ें हैं। अब जहाँ यासिर बात कर रहे थे कि किस तरह का रिहैब सेंटर होना चाहिए, तो इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि वहाँ का स्टाफ प्रोफेशनल हो और क्वालिफाइड हो, और उसके साथ साथ जहाँ साइको एजुकेशन ग्रुप्स की बात आ रही है वहाँ सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की बात भी आएगी।
जी। हम्म,
और उसमें फैमिली प्रोग्राम होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम फैमिली के रोल की बात कर रहे हैं। जब तक फैमिली प्रोग्राम नहीं होगा, फैमिली नहीं आएगी, फैमिली अवेयरनेस नहीं लेगी, तो कुछ भी नहीं हो सकता।
बिल्कुल सही है।
और एक चीज़ मैं और ऐड करना चाहूँगी कि ये जो डिज़ीज़ है एडिक्शन की, ये बीमारी है, इसका इलाज टोटकों से नहीं होगा, इसका इलाज इलाज करवाने से ही होगा।
रूट कॉज को जब तक आप एड्रेस नहीं करेंगे जब तक आप सही ट्रीटमेंट नहीं लेंगे तो ये चीज़ें फिर बढ़ती जाएंगी।
जी, जी।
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 और आपके बिहाफ पे on the behalf of PRC rehabilitation centre मैं व्यूअर्स को ये भी बताना चाहता हूँ कि जो इंटरेस्टेड हैं इस तरह के सेशंस अटेंड करने के लिए वो हमें ईमेल करें। इंशाल्लाह आपको रजिस्टर करके बहुत जल्दी एक प्रोग्राम की सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें आप लोगों को इसका अवेयरनेस प्रोग्राम देंगे, प्रेजेंटेशंस देंगे और ट्रीटमेंट मॉडल आप समझ सकेंगे ताकि अपने इन्वायरमेंट में बैठ के भी आप अवेयरनेस दे सकें लेमैन को और दूसरे लोगों को भी। ये एक ह्यूमैनिटी का फैक्टर भी है इसमें और Health का फैक्टर तो है ही। Health And LifeStyle की जब हम बात करते हैं तो Health आपको पता है जितनी फिज़िकल इम्पोर्टेंट है, इसी तरह हमारे मेंटल और इमोशनल डिसऑर्डर्स, मेंटल और इमोशनल Health को भी हमको फोकस रखना चाहिए।
जी।
इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा आज का प्रोग्राम और आप लोगों ने नोट की होंगी चीज़ें। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में दोबारा हाजिर होते हैं आपके साथ नए टॉपिक के साथ। टिल then अल्लाह हाफ़िज़।